नमस्कार, आज हम लोग भगवान के प्रशाद के लिए बतासा घर पे बना के तियार कल जाए, इबना और बहुती आसाना बस वीडियो के ध्यान से देखी, तो आप भी एसन बतासा घर पे बना के प्रशाद के रूप में चड़ा सकी लाँ, इबतासा अक्सर हम लोग के यू प्रशाद में उतना सुधता और साफ सफाई ना रहे ले तो हमार तो राहिए है कि इस तरह से आप बतासा बना के घर पे भगवान के भूग लगा सकी लाँ तो आपको बतासा एक दम शुद्ध और साफ भी रहे तो सिबसे पहले एक प्लेट ले और प्लेट के पर थोड़ को मोटी कितली के कढ़ाई में एक कप चीनी डाल देई तो जोने कपसे चीनी है उसी कपसे आधा कप पाई डाले के हैं में पानी डाले के बाद एक चीनी और पानी के मिश्रण के तेज आज पर उगले देवे के हैं तो सबसे पहले गैस के तेज आज पर खोली और उगरे ब चाशनी के साफ करें के लिए दू बिलकुल कम डाले कि एक चो था 1 कब से भी थोड़ा सकी यह ठोना से दूट डाल दे था ही दूट डाले से छाशनी करम साफ हो जाई दूर डाले के बाद इमिशन में अच्छा सा उबाल आवेला और से सारा गंदगी छटके किनारे पा आपके बताश्या का पाग ना आ जाए तो ध्यान यहां पर इदेवे कि है कि यदि आपका चाश्नी का रंग मतमैला हो खा तब यह में दूट डालके साफ करें यदि आपका चाश्नी साफ होका गंदी नहों तो थोड़ा भी दूट डाले का उशकता ना है और जब आपका ची एक दम बिल्कुल तैयार रहा तो यहां पर हम गैस का आच एकदम कम कर दे ले हैं का ऐसे कि जब तक हम लोग चाश्नी चेक कर जाए तब तक यदि तेज आच पर चाश्नी उबलत रहे तो चाश्नी करी हो जाए तो यहां पर देखिए जाच एकदम कम है और इस तरह से तो अब यहां पर ग्यास के बंद कर दें और यह चाश्नी के थोड़ा से चला चला के ठंडा करें तो यदि आपके छोटा-छोटा बताशा बनाए तो यहीं पर आप एक कडशी के सहायता से उठा के उस प्लेट में डाल सकीना थोड़ा-थोड़ा मिश्रण के तो आपका छ तो यहां पर आप देख भी सकते हैं कि में कितना अच्छा सा उबाला वेला जबकि आज ग्यास के खुलना तब भी अच्छा सा उबालाई और तब तुरंत ओ प्लेट में इस चाश्नी के गिरावे किया तो आपका बताशा एकदम नरम और खीला-खीला बनके तयार होई तो तो ग्यास बंद के लिए के बाद यहां पर चाश्नी के चलाते हुए हमके स्रीप पास मेंट बहला पास मेंट के बाद इस तरह से बनके तयार हो जाले और यहां पर आप देख भी सकते हैं कि में कितना अच्छा सा उबाला गया तो बस एकदम जल्दी से उठा के अबेके प खुला खुला और नरम बनके तयार हो जाला और मुश्किल से 10 मिनट के अंदर यह एकदम कड़ा हो जाला एकदम अच्छी तरह से बताशा का रूप लेला एक ठंडा होके में ज्यादा समय ना लगेला तो जब तक यह बताशा हम लोगा ठंडा होता तब तक हम फिर से कड़ प्राइ में उज़न चाश्नी बचली होके गरम कर ले थे और यहाँ पर थोड़ा से चोटा चोटा बताशा भी बना ले थे तो जिस तरह से यह बताशा बनावे के समय भी पाक के चिक कर लेए किया तब आपको बताशा अच्छा बनके तयार होए तो यहां पर देखिए मु जब भी घर से बनावल प्रशाद चड़ावे का मुन करें तो आप बताशा के बना लें बनावल बहुते आसाना ज्यादा समय ना लगेला बस चाशनी आपके पहिचाने आवे कि चाशनी यदि आपके अची तर से पहिचाने आओ था तो आपको बताशा एकदम जैसन हमार बन करें ना कि चड़ाएं तो यहां पर देखी हमार बताशा कीतना अच्छा बढ़ियां बन के त्यार भला यह बड़ा वाला और चुटा वाला भी बन के तैयार होगा ला तो इस शूटा वला बताशा बनावे के समय चाशनी थोड़ा सोतना परफेक्ट ना भहिल यह तो यह बन के तयार भला लेकिन बड़ा वाला बताशा हमारे एकदम अच्छा बन के तयार भला तो जैसे न बड़ा वाला बताशा बनाएगे समय हम आप लोग अनके चाशनी बताओ नहीं है वैसे न चेक करके आप बनाए तो आपका बताशा भी बिल्कुल हमरे तरह से बन के तयार ह तो यहां पर हमें बताशा के तोड़ के भी देका होता हैं की बताशा अंदर से कितना खिला-खिला और एगुदम नरम बनके तयार हो। LEKIN, इस इफृटन से कि इंदम अच्छा है एगुदम खिला-खिला और नरम है। तो यदि यी वीडियो आप लोगन के थोड़ा भी अपनी भाषा भूचपुरी में पसंद आई लोई तो वीडियो के लाइक, शेयर, कमेंट कर बिल्कुल भी न भूलें और यदि चानल पर नया है ऐसाने और भी रेसिपी अपनी भाषा भूचपुरी में देखा चाहते हैं तो भूचपुरी सकी रेसिपी के सस्क्राइब कर लें और नीचे कमेंट जरूर करें कमेंट करें से पता चलेला कि आप लोगन के ये वीडियो अपनी भाषा भूचपुरी में कैसा न लगा थिया तो मिलत है फिर अगली नही रेसिपिक साथ तब तक के लिए नमस्कार